स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती उत्तर कुंजी प्रकरण में आज के प्रमुख सवाल, 3rd मेरिट पे भर्ती होगी या नहीं होगी, जो मेरिट में नहीं है उन साथियों का क्या होगा, 25/8 के बाद जो याची बने हैं और 6800 भर्ती प्रक्रिया पूरी होगी या नहीं होगी, इस पे तो आपको सबसे पहले हम 3rd मेरिट की बात बता दें कि आंसर की प्रकरण की जो नियुक्ति होगी वो 3rd पे होगी कि 4th पे होगी, इसको लेकर के बड़ा कन्फ्यूजन है लोगों के अंदर। तो वर्तमान जो स्थिति है वो आपको हम ये बता दें कि जो अभी भर्ती होगी वो आपकी 3rd मेरिट पे होगी, क्योंकि जो 4th काउंसलिंग अभी वर्तमान में चल रही है उस 4th काउंसलिंग को आप देखेंगे पार्टिकुलर केवल और केवल ओबीसी जो आरक्षण वाला मामला था उनके लिए सीटें निकाली गई थी, जबकि उत्तर कुंजी प्रकरण में आप ये चीज़ देखेंगे कि इसमें जनरल के साथी भी जो है वो भी उत्तर कुंजी में है। तो इस वजह से 3rd मेरिट ही प्रमुखता के साथ रखी जाएगी कि जो आपकी उत्तर कुंजी संपन्न होगी वो 3rd मेरिट पे संपन्न होगी। अब बात करते हैं जो मेरिट में नहीं है उन साथियों के साथ क्या होगा। देखिए फ़िलहाल तो ऐसा जज साहब ने भी आ, कहा नहीं एक भी बार कि ऑल ओवर सबको हम याची लाभ दे देंगे, और ना ही डबल बेंच में भी उन्होंने जो ऑर्डर आया था उसमें कहा गया था कि ओवरऑल सबको हम दे देते हैं चाहे मेरिट में हो या ना हो। कहा यह गया था कि एक नंबर पा करके जो मेरिट में आएंगे उन्हीं साथियों का जो हो, हो पाएगा। हालांकि कुछ साथियों का मेरे पास फ़ोन भी आया था तो उन्होंने कहा था, तो हमने कहा देखिए इसके लिए एक अलग से अगर प्रेयर कर लें कि एक जो मेरिट में नहीं आ रहे हैं साथी उनके लिए भी कोई ग्राउंड बने, कोई चीज़ें बने तो शायद हो सकती है बात बने, लेकिन फ़िलहाल तो आप यही मान के चलिए जो मेरिट में आ रहे हैं उन्हीं साथियों का जो है इस प्रक्रिया में होगा। जो मेरिट में नहीं आएंगे, जाहिर सी बात है अगर आप मेरिट में नहीं आए तो आपको चयन प्रक्रिया का हिस्सा नहीं बनाएगी गवर्नमेंट भी और ना ही कोर्ट बनाएगी आपको। अब बात करते हैं 25/8 के बाद। तो 25/8 के बाद के जो साथी थे उनकी बहुत सारी याचिकाएं हमने डबल बेंच में डाली, तो यहाँ डाली थी लखनऊ में, तो उसके बाद उस पर ऑर्डर भी आया। ऑर्डर ये आया कि आप लोग डिले क्यों किए, आप लेट क्यों किए, तो हमारी तरफ से ग्राउंड यही बनाया गया कि साहब को कोविड प्रोटोकॉल के तहत जो है बहुत सारे अभ्यर्थी नहीं अपीयर हो पाए। तो उन्होंने कह दिया कि इसके पहले की याचिकाएं कैसे आ गई थी, ये कहते हुए उन्होंने मामले को डिसमिस कर दिया और आगे जाने के लिए बोल दिया था, यानी सुप्रीम कोर्ट में दायर कर सकते हैं। तो कुछ सक्रिय साथी थे जो सुप्रीम कोर्ट में याचिकाएं अपनी तैयार कर भी रहे हैं, हालांकि उस पर अभी हमको अपडेट नहीं मिल पाया क्या उनकी याचिका दायर हुई है या नहीं हुई। मैं उनसे बात करके आप सभी को अपडेट करूंगा। 25/8 के बाद के साथियों का अब जो भी होना है वो माननीय सर्वोच्च न्यायालय से ही होना है, यहाँ ग्राउंड से अब कुछ नहीं बचा है। अब बात करें 6800 भर्ती होगी कि नहीं होगी, तो इसके लिए हम आपको बता दें 100% भर्ती को संपन्न करना ही पड़ेगा, क्योंकि सरकार ने अपनी गलती जो है ऑन पेपर ऑन रिकॉर्ड जो है स्वीकार किया है कि उन्होंने 6800 सीटों का हेरा फेरी हुई है तो उसके लिए उनको भर्ती करनी पड़ेगी। देरी भले लगा लें, चाहे एक महीना ले लें, दो महीना ले लें, चाहे जितना ले लें, लेकिन अंततः जो है अड़सठ सौ साथियों को इनको नियुक्ति पत्र प्रदान करना ही पड़ेगा, क्योंकि ऑन रिकॉर्डेड है और आपने बाकायदा उस पर आदेश और सारी चीज़ें जारी करी थी, एक शेड्यूल जारी किया था, तो वो चीज़ आप कोर्ट में जो है नहीं बोल पाएंगे, उससे झुटला नहीं पाएंगे। माननीय न्यायालय के तहत जो है इनको न्याय मिलेगा, इन अभ्यर्थियों को, इन्हें नियुक्ति आपको देनी पड़ेगी। तो ये रही आज की कुछ खास अपडेट। इसके अलावा भी आपके मन में कुछ सवालात हो तो आप रख सकते हैं। मैं मिलूंगा और भी खबरों और भी जानकारियों के साथ। तब तक के लिए आप सभी साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद।